जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 5 अगस्त और 6 अगस्त के तुला राशिफल के बारे में। तुला राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रह नक्षत्रों में किस तरह के परिवर्तन होंगे, क्या शुभ योग बनेगा और चंद्रमा की स्थिति कैसी होगी, जानेंगे सब कुछ विस्तार से। आपके करियर के बारे में, व्यापार, नौकरी, दुकान, शिक्षा, स्वास्थ्य, प्रेम जीवन, वैवाहिक जीवन, हर चीज़ के बारे में जानेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन है, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, पास में जो घंटी का बटन है उसको दबा दें ताकि हमारी आने वाली सभी वीडियोज की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। चलिए जान लेते हैं इन दो दिनों में क्या तिथि होगी, क्या नक्षत्र होगा। 5 अगस्त की बात करते हैं। ये कृष्ण पक्ष की द्वितीय तिथि है और शतभिषा इस दिन नक्षत्र होगा। शोभन नाम का योग बनेगा। ये बुधवार का दिन है। सूर्य कर्क राशि अश्लेषा नक्षत्र में है और चंद्रमा इस दिन कुंभ राशि में रहेंगे। इस दिन कोई भी अभिजीत मुहूर्त नहीं है, यानी कि शुभ मुहूर्त कोई नहीं है। 6 अगस्त की बात करते हैं। 6 अगस्त कृष्ण पक्ष की तृतीया तिथि है जो शाम तक रहेगी और पूर्व भाद्रपद नक्षत्र अतिगण नाम का योग इस दिन बन रहा है और ये गुरुवार का दिन है। सूर्य कर्क राशि में है और चंद्रमा रात्रि तक कुंभ राशि में रहेंगे। उसके बाद रात्रि में राशि परिवर्तन करके मीन राशि में जाएंगे। इस दिन का अभिजीत मुहूर्त दोपहर बारह बजकर उनतालीस मिनट से एक बजकर सैंतीस मिनट तक है। तो ये थी ग्रह नक्षत्रों की स्थिति। तुला राशि की हम बात कर रहे हैं। तुला राशि के लोगों के लिए ये जो चंद्रमा की स्थिति है ये आपके पंचम भाव में है, यानी पंचम भाव में चंद्रमा होंगे और ये राशिफल चंद्र राशि पर ही आधारित है। दोनों ही दिन चंद्रमा पंचम भाव में है। देखिए, पंचम भाव जो होता है वो बुद्धि का भाव कहा जाता है, इंटेलिजेंसी का भाव है, प्रेम का, रोमांस का और धन का भाव भी ये कहा जाता है। विचारों की जो आदान प्रदान होते हैं, विचारों के जो भाव होते हैं, उनका भाव भी यही है। तो इन दोनों ही दिनों में इस दौरान आपके जीवन में बड़ी अनुकूलता देखने को मिलेगी और अगर आप प्रेम संबंध में हैं तो उसके लिए बड़ी अच्छी अनुकूलता है। प्रेम के मामले में इन दो दिनों में आप खुद को लकी समझ सकते हैं। आपके जीवन में खुशी की अनुभूति आप करेंगे। यदि कार्यक्षेत्र की बात करें तो कार्यक्षेत्र पर आपकी राय और आपकी सुझाव के चलते आपको अपनी इच्छा के अनुसार फलों की प्राप्ति होगी। विचार अच्छे होंगे, आपकी राय अच्छी होंगी, लोगों को आपकी राय समझ में आएंगी, लोग आपसे राय लेना चाहेंगे, अपनी कोई प्रॉब्लम सॉल्व कराने के लिए आ सकते हैं और आपके दिए गए सुझाव अच्छे भी होंगे, लोगों को पसंद भी आएंगे। तो ये समय एक तो आपको ऊंचा उठने के लिए बहुत अच्छा है।
आर्थिक जीवन में भी आपके लिए धन लाभ के योग बन रहे हैं। दाम्पत्य जीवन बहुत ही खुशनुमा रहेगा। संतान की तरफ से कोई खुशी की बात पता चल सकती है। आप अपनी संतान की उन्नति देखकर खुश होंगे। इस समय आपकी संतान आपका सीना गर्व से ऊंचा कर सकती है। हो सकता है किसी चीज़ में, किसी योजना में, किसी भी चीज़ में उन्होंने पार्टिसिपेट किया है तो उसमें उनको, उनकी तरफ से आपको बेहद खुशी हो और उन्हें चुना, चुन लिया जाए, कोई पदवी दे दी जाए। हालांकि चंद्रमा की ये जो स्थिति है ये सीमित कर देती है, लेकिन कई जो जीवन के जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं उनमें आपके लिए दो दिन बहुत अच्छे हैं। और आपके अंदर किसी बात को लेकर अहंकार आ सकता है, अहंकार में वृद्धि हो सकती है, तो आपको यहाँ इसके लिए थोड़ी सावधानी ज़रूर रखनी होगी। और इसका प्रभाव आपके निजी जीवन पर हो सकता है, आपके कार्यक्षेत्र पर, पेशेवर जीवन पर भी हो सकता है। और दोनों ही जीवन के लिए अच्छा नहीं होगा कि आपका अहंकार आपके आड़े है, तो इस बात को आपको ज़रूर ध्यान रखना है। इस दौरान आपकी ही उम्र के लोगों द्वारा आपको प्रशंसा दी जाएगी, जिससे आपको खुशी भी होगी। देखिए, आप ऐसे व्यक्ति हैं जो अपने आसपास के लोगों का साथ बहुत ही जल्दी ले लेते हैं और आपके आसपास के लोग आपके साथ हो ही जाते हैं। आपको शायद ये बात नहीं पता होगी कि तुला राशि के जो लोग हैं उनसे बहुत से लोग, उनके व्यक्तित्व से बहुत लोग प्रभावित होते हैं। इतना कमाल का व्यक्तित्व आपका होता है। अब ये आपके हाथ में होता है कि आप अपनी छवि को किस तरह से बनाते हैं, आप अपनी छवि को किस तरह से बरकरार रख पाते हैं। इस दौरान अगर हो सके तो अपनी किसी समस्या को सुलझाने के लिए अगर आप मदद लेना चाहते हैं तो मदद ले सकते हैं, जिस पर आप विश्वास करते हैं या जिसकी आप चाहते हैं कि ये व्यक्ति सही मदद दे सकता है तो आप ले सकते हैं, क्योंकि समय पर ली गई उनकी मदद आपको फ़ायदा देगी। आपको कुछ और जिम्मेदारियां भी सौंपी जा सकती हैं और इस समय आपका जो बॉस है, आपका जो उच्च अधिकारी है, वो आपके किसी काम में सहयोग दे सकता है। आपको अगर कोई चुनौती मिलती है, कोई जिम्मेदारियां मिली हुई हैं, तो अपने करियर के लिए आपको उन सभी जिम्मेदारियों को बखूबी निभाना होगा। इसका आपको जो लाभ होगा वो बहुत अच्छा मिलेगा, चाहे लाभ वो काफ़ी देर से मिले, लेकिन बहुत अच्छा देखने को मिलेगा। इस दौरान आप किसी व्यक्ति की सलाह पर कोई कार्य करने का यहाँ सुझाव ले सकते हैं और हो सकता है कि उनकी सलाह से आपको अच्छी दिशा भी मिल जाए और जिन लोगों की गाड़ी अभी तक पटरी पर नहीं आई है उनकी गाड़ी पटरी पर आ जाए। तो ऐसे लोगों की आप बातें ज़रूर सुन सकते हैं, अगर अच्छी लगी तो उन पर अप्लाई भी कर सकते हैं। देखिए, कर्ज से छुटकारा मिलने का योग बहुत अच्छा इस इन दिनों में है। अगर कर्ज लिया हुआ है और आप चुकाना चाहते हैं तो बहुत अच्छा समय है, आप इसको ज़रूर चुकाएं। इससे आपके ऊपर जो बर्डन है, जो तनाव है, वो कम हो जाएगा।
और अपने काम पर अपनी पूरी नज़र बनाकर रखें। अधिकारियों से सहयोग भी प्राप्त होगा। आप जैसा काम करते हैं उसी तरह से काम करते रहें मेहनत से, उनका सहयोग आपको प्राप्त होगा और उनकी नज़रें भी आप पर रहेंगी। इन दो दिनों में आप जो योजना बना रहे हैं और इतनी मेहनत से जो काम कर रहे हैं वो कारगर ज़रूर साबित होगा। देखिए, आपके लिए परिवार, ज़मीन जायदाद के मामले, दोस्त, रिश्तेदार सभी बहुत खास हैं। हर चीज़ को आप मैनेज करके चलते हैं, हर चीज़ पर अपना ध्यान रखते हैं, हर चीज़ को सामंजस्य बनाए रखते हैं, अपने कार्यक्षेत्र में भी और अपने परिवार के बीच भी। और आपका जो ये व्यवहार है ये आपको पार्टनर को भी खुशी देता है और अपने आसपास के जो सामाजिक आपका दायरा है उसको भी बढ़ाता है। तो इस दौरान कुछ नया, कुछ सकारात्मक काम आप करेंगे जिससे आपको अपने जीवन में अच्छा खासा सुधार होता दिखेगा। कोई फैसला लेना है सोच समझ कर लें, ज़रूर लाभदायक होगा और आपकी समस्याओं को दूर करने वाला होगा। प्रेम जीवन और पारिवारिक जीवन की यदि बात की जाए तो इस दौरान जो इस राशि के प्रेम संबंध में है वो इस समय अच्छा ठीक ठाक उनको रिजल्ट मिलेगा। लेकिन जो शादीशुदा हैं उनका ऐसा हो सकता है कि कुछ लोगों का अहम का टकराव हो जाए। जैसा कि कहा, अहंकार नहीं आने देना है, अहंकार का टकराव वरना होगा और जो आपके विवाद की स्थिति बन सकती है। इसीलिए अहंकार को पीछे रखें। जीवन साथी से बात करने करते समय रिश्तों को कमज़ोर ना होने दें। कार्यक्षेत्र में आ रही, अगर आपके साथी के कार्यक्षेत्र में कुछ परेशानियां थी तो वो ज़रूर दूर होंगी। आपके काम करने की स्पीड भी इस समय बढ़ेगी। तो पारिवारिक जीवन आपका ठीक ठाक है, दाम्पत्य जीवन में थोड़ा ध्यान रखना है और प्रेम संबंध में भी थोड़ा सा ध्यान आपको ज़रूर रखना होगा। विद्यार्थियों के लिए समय अनुकूल है। विद्यार्थियों की बुद्धि तेज होगी, जो एक बार आप पढ़ेंगे वो अच्छे से कंठस्थ हो जाएगा। पढ़ाई पर अच्छे से ध्यान लगाएंगे क्योंकि पंचम भाव में चंद्रमा है और आपको पढ़ाई के लिए मोटिवेट आप खुद को कर पाएंगे, तो उनके लिए ये समय अनुकूल है। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद।